हिंदु धर्मी तीथियों का काफी महत्व बताया गया है। आज हम बात करेंगे आशाड अमावस्या की जो कि इस बार 21 जून को पड़ेगी। आपको बता दे कि धर्मिक लिहास से ये तीथि बहुत ही शुब मानी जाती है। हिंदु पंचांग के अनुसार आशाड महा हिंदु वर्ष का चौथा महीना होता है। इस दिन पवित्र नदियों धार्मिक 13 सिस्थलों पर स्नान करने का विशेश महत्व है। चलिए पूरी जानकारी लेते हैं अपने एस्टोलाजर से। साथ ही वीडियो के अंत में हम आप दिन रवी बार को अमावश्य तित्थी मनाई जाएगी। जबकि ये 20 जून दिन शनी बार को 11 बचकर 51 मिनट से प्रारम भोकर 21 जून दिन रवी बार को 12 बचकर 10 मिनट तक रहेगी। हर तित्थी का अपना अलग महत्व है तो इस बार अमश्य तित्थी का भी विशेश मह हिंदू पंचांग के अनुसार अशाड मास, चौथा मास माना जाता है। अमश्या के बाद, अशाड अमश्या के बाद ही पूर्ण तह वर्षा रितु प्रारंब हो जाती है। चंद्रमा की सोला कलाओं में से घट्ती और बढ़ती कलाओं का ही प्रणाव है। हर माह के दो पक्ष बनाए गए हैं। शुकल पक्ष पंद्रा दीन, यानि जब चंद्रमा की कलाओं बढ़ती हैं तो शुकल पक्ष है। आपने देखा होगा तब जाकर पूर्णमा को पूर्ण चंद्रमा दिखाई देता है, कलाएं बढ़ते बढ़ते और जब घटती है तो कृष्ण पक्ष है, अमश्या की रात बिल्कुल पूर्ण तहरात होती है, या यूं कहें गंगोर रात्री होती है, लेकिन अमश्या की र संसार में जितनी भी चीज हैं, जितनी भी चीजों के आप कलपना कर सकते हैं, सब कहिन कहीं विद्यवान है, आप हर चीज का प्रभाव महसूस कर सकते हैं, किसी रेत के कंड को भी अगर आप बहुत मलके भी खतम करना चाहें, तो दिखाई तुने देखा लेकिन उसका अश प्रभाव को भूत, प्रेत, देव, दारव ये सब बहुत ज़्यादा यूँ कहले एक्टिव रहते हैं, इनका प्रभाव रहता है, और इसलिए इस दिन मंत्र साधना के बहुत प्रभाव है, पित्रों किनिमित तो आप अश्नान ध्यान करके, वैसे तो लॉग डॉन है नह प्रभाव को निमित दान पुर्ण कर सकते हैं, पित्रों से प्रार्थना कर सकते हैं, अपने परिवार के लिए पित्रों से ख्षमा यार्चना कर सकते हैं, कि हमारे परिवार से हमसे कभी कोई भूल हुई हो, उसे ख्षमा करे और हमारा जीवन सभल करे, हमारे कारे सिद्ध इसी तरह से अमवश्य तिथी वाले दिन अगर आप उपाय करना चाहते हैं तो आज बापको बहुत बहुत पूर्ण उपाय जानने को मिलेंगे अगर आप करेंगे तो शत प्रत्सत इसका प्रणाम आपको सामने नजर आएगा देखिए अमवश्य बाले दिन तो ऐसे विक्ति को पूर्ण तह पपित्र रहना चाहिए कोई मादक वस्थों का सेवन नहीं करना चाहिए मान सहार या शराव इत्याद का सेवन नहीं करना चाहिए जो उस दिन ये सब सेवन करते हैं उसका प्रभाव उनके बहाग्य पर उनके भविश्यपन भी कही न कही असर पड़ता है ये तो समझने और मानने की बात है उपाय करना चाहते हैं आप तो पहली बात तो मुश्य वाले दिन पीपल ब्रिक्ष के पास आप दीपक जरूर जलाएं कड़वे तेर का दीपक पीपल ब्रिक्ष के पास जगाना है और पीपल ब्रिक्ष के साथ बार परिक्रमा करनी है और फिर भगवान विश्यू के मंत्र का अगर आपको मंत्र आये तो ओम नमो भगवति वासुदेव आये समंत्र का जाब कर सकते हैं या फिर अपने इश्ट का जाब कर सकते हैं साथ बारे परिक्रमा करेंगे और आपको लाव होगा पित्र प्रशन होंगे आपके तो आप अम वश्ट वाले दिन गर के सभी कोनों को साप कर दें और घर के मंदिर पर सुबह और शाम दोनों टाइम दीपक अवश्श जलाएं तुलसे विर्क्ष के पास भी आप दीपक जला सकते हैं हाँ अब मश्या वाले दिन तुलसी बिलपत्र आदी ये तोड़ना नहीं चाहिए अगर आपको चड़ाना है बिलपत्र आदी कहीं पूजन बगरे में तो आप पहले तोड़ सकते हैं सबसे बड़ा उपाया अगर आप किसी पीड़ा शिक्रसीत है या किसी को रोग है या दवाई नहीं लग रहे है बिमारी है तो आप विस्वास करके अपने इश्ट पर प्रमात्मा पर विस्वास करके आप उस दिन रोगी के वस्तर से एक दहागा निका ले और उसे रोई के साथ जोत बना ले और ये ले जाकर कि महवीर के हनुमान जी के मंदर बजरंग ब पर नदी पर तो आप जो दो करके दूद में प्रवाह कर सकते हैं हर अमामश को आप ये कर सकते हैं आप देखेंगे दीरे दीरे आपकी सब परिशानिया कतम हो गई हर अमामश वाले दिन जो को दूद में दो कर बहते पाने में प्रवाहित करें अगर आप एक और उपाय कर शनी महराज का पूजन भी कर सकते हैं, शनी महराज के प्रभाव के साथ-सत बाकी गरहों का प्रभाव भी कम होगा। अमवश्य वाले दिन आप जरूरतमंद को, गरीबों को जितनी भी सेवा कर सके दान पून न करें, आपके लिए अत्यन्त लाबकारी होगा। अमश्यतिती का बहुत भी सेस्मात्य है और अगर आप मंत्र जाब करते हैं तो अमावश्ट की रात्री सबसे स्रेष्ट है इस रात्री को आप बैट कर बड़े स्रद्धा भाव से अपने इश्ट का अपने मंत्र का अब ये जरूरी नहीं कि तंत्र साधनाई की जाए आप मंत्रों का जाब भी कर सकते हैं मैंने पहले भी कहा कि हमेशा भगवान के पूजन का बहुत प्रभाव महत्त है लेकिन किसी परवपर किसी तिती पर कोई ऐसा योग होता है जिस पर हम थोड़ा भी कुछ कर देते हैं उसका बहुत महत्त मिलता है अम अब वश्य तिती वाले दिन सूर्य ग्रहन भी है 21 जून को रभी वार को सूर्य ग्रहन है हलाकि आपको जैसे हर तरह की धार्मिक जानकारिया कुणली टीवी के माध्यम से मिलती है तो ग्रहन की जैनकारी भी दूसरी वीडियो से आपको दी जाएगी उस दिन ग्रहन है और 21 जून को भी ग्रहन के समय आप कुणली टीवी में ग्रहन के बारे में सारी चर्चा सारी जनकारी आप लाइफ देख सकेंगे तो ग्रहन बाले दिन भी बहुत नियम परहेज का पालन करें तो बहुत फायदा होगा अंत में एक प्रार्थना हमेशा हम सब को प्रकृतिक का भगवान के बनाए नियमों का सम्मान करना चाहिए हम कई बार कहते हैं कि सब कुछ विजआन है विजआन बहुत कुछ है लेकिन सब कुछ नहीं है अब आज का हाला दे कि आप समझ सकते हैं विज्आन से परे भी कोई शक्ति है जो अपना प्राभाव दीखा सकती है इसलिए प्रकृतिक का सम्मान करना चाहिए विरिक शादी लगाना चाहिए और जलक की वचत करने चाहिए पानी की वचत करने चाहिए वैसे भी जिस परिवार में पानी बहुत वेश्टी करते हैं लोग उस परिवार पर क्लेश और वरकत खत्म हो जाती है कि और भी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन दबाएं अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रही हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर करें चाथ ही अपनी राय कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएं धन्यवाद